बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर के अंदर हम Linear Algebra को और भी एडवांस पे देखने वाले हैं और linear transformation से स्टार्ट करेंगे। लेकिन linear transformation से पहले भी कुछ चीज़ें हैं जो इम्पोर्टेंट हैं, जो अभी मैं आपको सामने आपके रखता हूँ और होपफुली आप इन चीज़ों को समझ चुके हैं कल वाले लेक्चर के अंदर। But still if you don't understand कि कल जो हमने सीखा था, यानी कि पिछले लेक्चर्स के अंदर सीखा था, वो क्या चीज़ें थी, सो आज का लेक्चर आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। स्टार्ट करते हैं। आप प्लीज़ अपनी नोटबुक्स जो है अपने पास रखिएगा। सो ये मेरी नोटबुक आप लोगों के पास शेयर हो रही है। यहाँ पे सबसे पहली चीज़ जो मैं लेके आया हूँ वो है जनाबे वाला आपके लिए, let's look into that. जो आपके लिए सबसे पहली चीज़ है that is basis vectors. क्या होते हैं basis vectors? Basis vectors क्या होते हैं और ये किस तरीके से हमारे पास काम करते हैं? जैसा कि मैंने कल भी आपको बताया था कि जब भी आप कोई चीज़ ड्रॉ करते हैं समथिंग लाइक this, और ड्रॉ करते साथ ही आपके पास दो किस्म के Vectors ऐसे होते हैं। अगर आप यहाँ पे इसको एक क्वांटिटी पे ले जाएं और यहाँ पे इसको एक क्वांटिटी पे ले जाएं तो ये दो हमारे पास यूनिट Vectors होते हैं। एक को हम बोलते हैं आई हैट और एक को हम बोलते हैं जे हैट। आई हैट और जे हैट जो हैं ये दो इंपॉर्टेंट यूनिट्स होते हैं whenever you are working on something. और अगर ये सारे की सारे प्लेन को, यानी कि जहाँ पे भी ये सारे के सारे Vectors हम बना सकते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, मैंने कल भी आपको बताया था, इसको two dimensional real coordinate plane बोलते हैं। Real coordinate plane. Real coordinate plane क्या होता है? एक ऐसा प्लेन जिसके अंदर आप कोई भी टू डायमेंशनल वेक्टर जो है उसे ड्रॉ कर सकें using Cartesian coordinates. Cartesian coordinates क्या होते हैं? जो हमने कल देखे थे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स। फॉर एग्जांपल इसको हम ड्रॉ करते हैं आर स्क्वायर के साथ, पीछे एक बार लगा के, या हम आर के बैक साइड को इस तरीके से थोड़ा सा बोल्ड कर देते हैं और आर स्क्वायर बना देते हैं। सो इस तरीके से हमारे पास ये रियल कोऑर्डिनेट स्पेस होती है जिसके अंदर हम कोई भी वेक्टर को ड्रॉ करते हैं। और आई हैट और जे हैट की जो वैल्यूज़ थी वो basis vectors की या यूनिट Vectors की, वो कल भी हमने देखी थी। आई हैट की वैल्यू थी यहाँ पे हमारे पास एक्स वन थी और वाई ज़ीरो। अगर इसके कोऑर्डिनेट देखे जाएं आई हैट के ये थे, फिर हमारे पास जे हैट के थे coordinates which are zero and one, क्योंकि वहाँ पे एक्स की ज़ीरो है और वाई, वाई की जो है वो वन वैल्यू है। तो अगर आप गौर करें तो हम इस तरीके से कोऑर्डिनेट्स लिखते हैं जो Vectors के हम देखते आ रहे हैं, X and Y, X and Y.
ठीक है। तो ये जो दो Vectors हैं i hat and j hat, इनके ऊपर सारे का सारा जो linear algebra है वो बिलीव करके चलता है। मिसाल के तौर पे आपको यहाँ पे मैं एक मिसाल देता हूँ कि जब कभी भी आप आई हैट और जे हैट की बात करते हैं या इनको basis Vectors की बात करते हैं, इनके साथ यानी कि बेसिस वेक्टर जो होते हैं इनके साथ जब भी आप कोई चीज़, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ basis Vectors, जब आप बेसिस वेक्टर को आपस में लीनियरली कंबाइन करते हैं, सॉरी लीनियरली कंबाइन करते हैं, या आप इसको स्केलर क्वांटिटी के साथ स्केलर मल्टीप्ली मल्टीप्लिकेशन करते हैं, ये दो चीज़ों की बेस पे आपके सारे का सारा टू डायमेंशनल कोऑर्डिनेट सिस्टम जो है वो बनता है। अगर आपके पास दो वेक्टर हैं यानी कि i hat and j hat, ठीक है, इन दोनों के साथ कोई भी अगर लीनियर कॉम्बिनेशन हो किसी वेक्टर का उस पे और इसके साथ स्केलर मल्टीप्लिकेशन करके आपके पास सारे का सारा जो है वो linear algebra बनता है। या तो आप ऐसे कह सकते हैं कि जब वेक्टर को लीनियरली कंबाइन किया जाए यानी कि जिसको वेक्टर एडिशन बोलते हैं, प्लस अगर आप स्केलर मल्टीप्लिकेशन करें, स्केलर मल्टीप्लिकेशन क्या था कि आप कोई भी एक नंबर के साथ वेक्टर को मल्टीप्लाई करें तो एट द एंड आपके पास क्या होता है, एक प्रॉपर linear algebra की हर एक इक्वेशन बन जाती है। अब इसको डिफाइन करने के लिए मैंने कल भी आपको अच्छा खासा समझाया था कि जब भी कोई हमारे पास एक वेक्टर होता है, से फॉर एग्जांपल ये मेरे पास टू कोऑर्डिनेट एक प्लेन है, ठीक है, एक वेक्टर है मेरे पास जो है थ्री एंड फोर का, आ, मेरा जो राइटिंग पैड है ये थोड़ा सा मसला कर रहा है, sorry for that. Three and four का मेरे पास एक वेक्टर है, ठीक है, ये मेरे पास है basis vector. Three and four का मतलब ये है, थ्री जो है वो एक्स की वैल्यू को क्रॉसपॉन्ड करता है, फोर करता है वाई की वैल्यू को। इसका मतलब ये है कि थ्री जो है वो आई हैट को एक्सटेंड कर देगा एक से तीन तक, क्योंकि ये थ्री एक्स है, तो स्केलर मल्टीप्लिकेशन ये होती है थ्री एक्स तक आ गया। दूसरा वाई है फोर तक, ये एक से इसे फोर तक ले जाएगा, this would be another vector. So अगर हम इन दोनों को मिला के यहाँ पे इस तरीके से शो करेंगे, this would be our scalar multiplication of that vector, ठीक है। तो होता क्या है कि यूनिट वेक्टर के साथ ये तीन और चार जो है ये मल्टीप्लाई कर रहा है, ठीक है। अब इसकी मैंने आपको तरीक़ेकार बताया था कि जब आप, एक तो ये तरीक़ाकार हो गया कि आपके पास स्केलर मल्टीप्लिकेशन हो जाती है यूनिट Vectors के साथ जब भी आप किसी चीज़ को मल्टीप्लाई करते हैं, और इसी वजह से इन्हें कहते हैं basis Vectors, basis vectors. Basis vectors क्यों ज़रूरी हैं ये अभी आपको समझ आ जाएगी। अब आपको अगर यूनिट वेक्टर, यानी कि यूनिट वेक्टर का मतलब होता है कि वन वन दोनों साइडों पे इसकी जो है वो क्वांटिटी है और डायरेक्शन इसकी राइट साइड पे एंड अपर साइड पे है, आई हैट एंड जे हैट। इनको basis vector क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये बेसिक है किसी भी वेक्टर को ड्रॉ करने के लिए। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। अब बेसिक जो basis vectors हैं इनको समझना इस वजह से ज़रूरी है, whenever you are reading some kind of vectors, वो किसी एक बेसिस से निकले, यानी कि उनकी कोई बुनियाद है। जैसे एक दरख्त होता है, दरख्त किसी एक सीड से स्टार्ट हुआ होता है, ठीक है। ऐसा नहीं होता कि दरख्त डायरेक्टली आप लगा देंगे और वो दरख्त दरख्त बन जाएगा, ऐसा नहीं होता। वो एक सीड से स्टार्ट होता है या उसके जो प्रोपगेशन हुई होती है वो किसी एक पॉइंट से हुई होती है। वो पॉइंट जो होता है वो बेसिस होती है। उससे आगे जो है वो, अ, फिर जो, अ, आपके पास बड़ी क्वांटिटी आती है या स्केलर वेक्टर आता है, या आपके पास जो वेक्टर एक होता है टू डी कोऑर्डिनेट स्पेस के अंदर या आर स्क्वायर के अंदर, उसको हम बनाते हैं। अब basis vector जब हम देख रहे होते हैं, basis vector के अंदर हमारे पास यूनिट Vectors जो होंगे वो भी हो सकते हैं या आप कोई और भी basis vector बना सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ, अगर आप basis Vectors को फाइंड आउट कर लें, यानी कि आपको पता हो कि आपकी बेसिस क्या है, बुनियाद का पता हो, तो अगर ये टू डी कोऑर्डिनेट प्लेन ये थोड़ा सा टेढ़ा भी हो जाता है, लाइक अगर ये मैं इसको थोड़ा सा रोटेट भी कर लेता हूं ना, फिर भी basis Vectors वही रहने हैं और उनके साथ जो स्केलर जो वेक्टर की क्वांटिटीज हमारे पास आ रही हैं वो भी वही रहनी है, ठीक है। कोऑर्डिनेट स्पेस जैसी मर्जी डिफरेंट वे में चली जाए। अगर इसको मैं उठा के और ज़्यादा रोटेट कर दूं, बजाय इसके यहाँ पे इसको मैं 90 डिग्री के एंगल पे अगर रोटेट कर दूं, ये वाला मैंने 90 डिग्री पे अगर किया 90 डिग्री पे, तो अब मेरे पास जे हैट आ गया यहाँ पे और मेरे पास आई हैट यहाँ पे आ गया, ठीक है। So if I show you, यहाँ पे था मेरे पास आई हैट और ये है जे हैट। अब जब मैंने 90 डिग्री पे किया, जे हैट ने यहाँ पे मूव किया और ये हो गया मेरे पास जे हैट और ये हो गया आई हैट, ठीक है। तो अब कोई भी वेक्टर होगा इन दोनों की बेस पे वो वेक्टर भी वैसे मूव करेगा। से फॉर एग्जाम्पल मेरे पास जो वेक्टर है यहाँ पे दैट इज दिस वन, जो इन दोनों के सेंटर में जाता है। तो जब मैंने 90 डिग्री पे इसे रोटेट किया, ये भी यहाँ पे आ गया। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमें basis Vectors का पता हो, हम हर वेक्टर के कोऑर्डिनेट्स को फाइंड आउट कर सकते हैं when the coordinate space changes from one position to an other position. और इस चेंज को हम नाम देते हैं बहुत ही अच्छा, और उस नाम को बोलते हैं Transformation.
यानी कि जब आपका कोऑर्डिनेट सिस्टम उसकी जो लाइंस हैं वो ट्रांसफॉर्म करें, रोटेट हो जाएं या थोड़ी सी स्क्यू हो जाएं, लाइक इस तरीके से आ जाए आपका कोऑर्डिनेट सिस्टम, या आपका कोऑर्डिनेट सिस्टम जो है वो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस वैसे ही रहें बट वो उनके अंदर स्पेस कुछ इस तरीके से हो जाए, इसको हम बोलते हैं transformation. Transformation of space, space की Transformation. अब अगर स्पेस को देखा जाए तो हमारे पास ये जो थी ये टू डायमेंशनल स्पेस थी, या इसको हम आर स्क्वायर भी बोलते हैं। अब आर स्क्वायर के अंदर ये सारी की सारी चेंज आ गई है। अब इसको फर्दर समझने के लिए कल मैंने आपको एक और टर्म बताई थी, उससे भी पहले Transformation का मतलब है कि एक स्पेस का कोई भी स्पेस के अंदर रद्दोबदल होना, ठीक है, रोटेट हो जाना, स्क्यू हो जाना, आपका लाइनों का इधर उधर हो जाना, उसको हम Transformation बोलते हैं। अब ये Transformation कैसे होती है, अगर आप गौर करें, मैं यहाँ पे अब अपना जो व्यू है उसको मैं थोड़ा सा चेंज करता हूँ। से फॉर एग्जांपल ये मेरे पास एक ग्रिड लाइन के अंदर व्यू आ गया, ये मेरे पास ग्रिड लाइंस आ गई हैं, ठीक है, और ये ग्रिड लाइंस ऑन पर्पस मैं लेके आया हूँ, ठीक है। अब अगर आप गौर करें, मैं दोबारा से अब ड्रॉ करूँगा लाइंस को and then we will see कि किस तरीके से हमारे पास Transformation होती है। अगर मैं इसके ऊपर ये लाइन लगाऊं, और बल्कि इसको मैं थोड़ा सा नीचे ले जाता हूँ, तीन यहाँ पे, तीन ऊपर, और तीन यहाँ पे और तीन इधर। ये मेरे पास एक कोऑर्डिनेट स्पेस है, ठीक है। ये मेरे हो गए यूनिट Vectors, ये वन, ये भी वन, ठीक है, I hat and J hat हो गए। अब अगर आप गौर करें, कल मैंने आपको बताया था कि जब आपके यूनिट Vectors के अंदर जब आप linear combination of two vectors करते हैं, से फॉर एग्जांपल मेरे पास एक वेक्टर है जिसकी लंबाई है वन टू की, यानी कि ये मेरे पास v वेक्टर है, ठीक है, और इसमें मैंने ऐड करना है w को, w को मैं ऐड करता हूं which is one and three. जब मैं इसको ऐड करता हूं तो मेरे पास क्या रिजल्ट आता है, लेट्स सी। हमने वन एंड टू को यहां पे ड्रॉ करना है, वन एंड टू यानी कि इस साइड पे वन, ऊपर को टू, तो यहां पे एक पॉइंट बनेगा हमारे पास। मैं इसको ड्रॉ कर देता हूं, ये मेरे पास आ गया v वेक्टर। W वेक्टर क्या है, वन एंड थ्री, वन यहां पे, थ्री यहां पे, ठीक है, तो ये वेक्टर यहां पे बनेगा। इसको मैं ड्रॉ करता हूं ग्रीन कलर से। ये मेरे पास दो Vectors ड्रॉ हो गए। एंड you know that कि जब भी आप दो Vectors को ड्रॉ करते हैं वो इस तरीके से हो गए ड्रॉ। अब इनको कंबाइन करना है, तो कंबाइन करने के लिए हम क्या करेंगे, लेट्स सी, हमने ये जो ग्रीन वेक्टर है ना इसे उठा के दूसरे वेक्टर के ऊपर ला के रखना होता है, ठीक है। Let's try this if I can do.
Not like this, uh, lasso select tool से देखते हैं, सॉरी, हम्म, अच्छा वो तो कॉपी नहीं हो रहा, तो मैं इसी को वन इस साइड पे और ये ऊपर को था थ्री, वन टू थ्री, तो ये बनेगा ग्रीन। अगर मैं दोबारा से ड्रॉ करूं एक दो तीन और ये one, sorry it should not be that much bigger, ये यहाँ पे आप ये समझ लें कि ये वाला जो है मैंने यहाँ पे पॉइंट लगा दिया। अब अगर आप गौर करें, अगर बहुत गौर से देखें तो इन दोनों का लीनियर कॉम्बिनेशन जो है वो हमारे पास क्या आ रहा है, अगर आप गौर करें तो वो हमारे पास आ रहा है टू बाय आपके पास, अगर आप ऊपर जाएंगे तो आपको समझ आ जाएगी कैसे। अच्छा, इसको समझने का एक और मकसद है, वन टू है हमारे पास, प्लस हमारे पास है one three, one three and one two. अगर इसको जमा करूं तो मैं ये दो आ जाएगा, ये पाँच आ जाएगा, तो हमारे पास टू एंड फाइव जो है वो फाइनल वेक्टर हमारे पास आ रहा है। ये था हमारा लीनियर कॉम्बिनेशन जो मैंने कल भी आपको बताया था। अब एक और लीनियर कॉम्बिनेशन बना के देखते हैं और आपको मैं समझाता हूं कि कल जो हमने वेक्टर स्पैन की बात की थी वो किस तरीके से मैटर करती है। ये हमारा एक वेक्टर हो गया और ये इसी के ऊपर हमने एक और वेक्टर बनाया, ठीक है। इन दोनों को जब ऐड किया हमारे पास ये ग्रीन कलर वाला वेक्टर फाइनल लीनियर कॉम्बिनेशन में आ गया। अब अगर आप इस चीज़ को कांस्टेंट रखते हैं, यानी कि वाइट को कांस्टेंट रखते हैं और अपना ये जो, अ, ब्लू वाला है इसको आप चेंज करते जाते हैं तो आपके पास क्या होगा, इस तरीके से एक लाइन बन जाएगी। और सिमिलरली अगर आप ब्लू को कांस्टेंट रखते हैं और वाइट को चेंज करते जाते हैं तो आपके पास डिफरेंट एक और लाइन बनेगी, ठीक है। अब ये दो लाइनें जो हैं, से फॉर एग्जांपल वो इस तरीके से भी बनती है, इस तरीके से भी बनती है, ठीक है। अगर आप दोनों को मूव करते जाएंगे, से फॉर एग्जांपल मैं इसको मूव करता हूं, मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल बना के दिखाता हूं। यहाँ पे ये मैंने इसको चेंज किया और इसको मैं टू के बजाय यहाँ पे ले गया और उसको मैं इस तरीके से यहाँ पे ले गया, तो अब आप देखेंगे कि मेरे पास जो वेक्टर बना है वो यहाँ पे भी बना है और अगर इसको मैं थोड़ा सा चेंज करता हूँ तो इसकी पोजीशन अगर इस हवाले से देखें तो यहाँ पे बनती है। सो कहने का मकसद ये हुआ कि अगर वेक्टर दोनों सेपरेट लाइन के ऊपर हैं और ग्रीन लाइन डिफरेंट जा रही है तो they can actually capture, capture the whole two dimensional space और ये पूरी रियल स्पेस के अंदर आ सकते हैं, यानी कि टू डायमेंशनल स्पेस को पूरी की पूरी को कैप्चर कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि whenever you multiply the unit vector ये जो आई हैट और जे हैट मेरे पास हैं, इसको अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं किसी स्केलर क्वांटिटी से, अगर वो चेंज होती रहती है और ये स्केलर क्वांटिटी चेंज होती रहती है और कोई भी रियल, रियल नंबर यहाँ पे आ जाता है, इसका मतलब ये है कि आपके पास ये जो आर स्क्वायर है ये आपके पास पूरे के पूरा डायमेंशन के अंदर आ जाता है। And then you can actually say कि आपके पास जो वेक्टर फाइनल बनेगा लीनियर कॉम्बिनेशन के बाद वो कहीं पे भी बन सकता है। इसको मैं फर्दर आपको सामने डिस्क्राइब करता हूँ। यहाँ पे मैं पूरी की पूरी डेफिनेशन उठा के लाता हूँ वेक्टर स्पैन की। इससे आगे फिर हम मूव करने वाले हैं मैट्रिसेस के ऊपर। ये समझना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि like this, the set of all the possible vectors that you can reach up with the linear combination of two vectors. दो Vectors के साथ जब आप कोई लीनियर कॉम्बिनेशन लेके चलें उसको आप Vectors का स्पैन बोलते हैं। मिसाल के तौर पे जो कल मैंने आपको बताया था कि Vectors का, दो Vectors का यानी कि v vector and w vector का स्पैन क्या होगा, इन दोनों के लीनियर कॉम्बिनेशन से, लीनियर कॉम्बिनेशन से जितने भी Vectors बनते हैं और वो बनेंगे आपके टू डायमेंशनल स्पेस के अंदर सारे। क्यों सारे बनेंगे? क्योंकि यहाँ पे एक वेरिएबल क्वांटिटी है वो कोई भी हो सकती है, यानी कि ए और बी का मतलब ये हुआ कि ये कोई भी क्वांटिटी हो सकती है, एक हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है, माइनस एक हो सकता है, माइनस दो हो सकता है, माइनस तीन हो सकता है। इसका मतलब जब आप वेक्टर को, वेक्टर ए को किसी भी स्केलर से मल्टीप्लाई करें और उसमें जमा करें vector W, sorry vector V को किसी भी स्केलर से मल्टीप्लाई करें और उसमें जमा करें वेक्टर डब्ल्यू का विद एनी स्केलर मल्टीप्लिकेशन, कोई भी हो सकता है। ये आप माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक भी जा सकते हैं, अ, दोनों साइडों पे, ठीक है। मतलब माइनस पे भी आप इन्फिनिटी तक और प्लस में भी इन्फिनिटी तक। और आप इसको जितने भी वेरिएबल रखें वो आपके पास जितने भी Vectors देते हैं उनको हम बोलते हैं कि ये जिसका स्पैन है। और मैंने आपको ये बताया है कि अगर आपके पास ये स्पैन कुछ इस तरीके से वेक्टर एडिशन करे कि आपके पास ये जो दो Vectors हैं इनको मिलाने के बाद एक तीसरा वेक्टर सेपरेट लाइन पे बने, तो हम कहेंगे कि यहाँ पे सारे के सारा आर स्क्वायर इसके स्पैन में आ रहा है। अब एक दूसरी क्वांटिटी देखते हैं कि जब हमारे पास, मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, जस्ट अ मिनट, जब हमारे पास एक ऐसा वेक्टर हम बनाएं, यानी कि हमारे पास W भी हो ऐसा, लाइक दिस वन, ये हमारे पास आ गया है जी V वेक्टर, और फिर हमारे पास आ गया है एक और जिसको हम बोलते हैं W वेक्टर। जब हम इन दोनों को ऐड करते हैं तो हमारे पास ऐड करने के बाद तीसरा वेक्टर भी इन्हीं के ऊपर बन रहा है, अगर आप गौर करें, ठीक है। कैसे? ये एक वेक्टर है, इसकी टेल पे दूसरा स्टार्ट करता हूं, वो इधर आ जाएगा। अब इनको बड़ा छोटा करता जाऊंगा, जितना मर्जी लीनियर कॉम्बिनेशन करूं वो यहां से यहां तक बनेगा, ठीक है। और अगर आप गौर करें, ये अगर एक नेगेटिव में जाएगा तो इस तरीके से जाएगा। तो एट द एंड आपके पास क्या होगा, आपके पास ये एक लीनियर डिपेंडेंस आ जाएगी, जो मैंने कल भी आपको बताया था, ये जीरो से क्रॉस करेगा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप एक वेक्टर को किसी स्केलर के साथ मल्टीप्लाई करें और दूसरे वेक्टर को भी किसी स्केलर के साथ मल्टीप्लाई करें, और वो जो आपके पास एक दोनों वेक्टर्स को मिला के जितने भी वेक्टर्स बनते हैं, वो जितने भी वेक्टर्स हैं, ठीक है, वो एक है, दो है, तीन है, चार है, पाँच है, आर स्क्वायर के अंदर, उनको हम बोलते हैं वेक्टर का स्पैन। अब अगर एक लाइन सीधी बनी हुई है, इसका मतलब है कि जब हम एक वेक्टर को किसी स्केलर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे ना, वो दूसरे वेक्टर के इक्वल होगा। यानी कि अगर एक को किसी स्केलर के साथ मल्टीप्लाई किया जाए तो हम दूसरे वेक्टर को लेके आ सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मेरे पास है यहाँ पे वेक्टर v वन यूनिट है इसका, तो इसको अगर मैं वेक्टर v को दो के साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो ऑब्वियसली मेरे पास वेक्टर w जो है वो मेरे पास है दो यूनिट का, मिसाल के तौर पे, and this one is two unit. तो हमारे पास क्या होगा, when we multiply vector v with two, तो हम ये जो वेक्टर w है इसको ले लेंगे, ठीक है। सो टू वेक्टर v हमारे पास w को दे रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि जब आप किसी एक वेक्टर को किसी स्केलर के साथ मल्टीप्लाई करें और आपके पास एक ऐसा वेक्टर बन जाए जो आप उसी लीनियर कॉम्बिनेशन में जिसे देख रहे हो, तो बेसिकली ये लीनियरली डिपेंडेंट वेक्टर्स होते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम W को रिमूव कर दें इसमें से, फिर भी स्पैन वही रहेगा, यानी कि आपका जो वेक्टर का आप स्पैन बना है ना, वो एक लाइन है। आप एक को रिमूव कर दें, दूसरा वो स्पैन पूरा कर लेगा, ठीक है। इस वजह से लीनियर डिपेंडेंस क्या होती है कि जब आप एक वेक्टर को रिमूव कर दें, रिमूव वन वेक्टर, और पीछे से स्पैन उसका सेम रहे, ठीक है, तो उसको बोलते हैं कि दोनों वेक्टर आपस में लीनियरली डिपेंडेंट हैं। Vector A is equal to W अगर हो, या आप इसको रिमूव कर दें, स्पैन आपका फिर वही रहे जो एक लाइन वाला है, ठीक है। सो इसको बोलते हैं लीनियर डिपेंडेंस ऑफ वेक्टर। ये लीनियर डिपेंडेंस होती है जो कल भी मैंने आपको बताई थी। जिस पॉइंट पे मैं लेके जा रहा हूँ अभी आपको समझ आ जाएगी, तो then it would be very nice. अब तीसरा एक चक्कर ये होता है कि आपके पास वेक्टर है ही ज़ीरो पे, ज़ीरो पे ही रहा, ज़ीरो से ही चला, ज़ीरो पे ही ख़त्म हो गया। इसको बोलते हैं नल वेक्टर, जो मैंने कल भी आपको बताया था। ये ज़ीरो ज़ीरो पे ही होता है, इसको किसके साथ मर्जी मल्टीप्लाई करते जाएं कोई भी फर्क नहीं पड़ता। So at the end vector जो भी हो वो दूसरे वेक्टर के इक्वल तो होगा, जितने मर्जी स्केलर से मल्टीप्लाई करते जाएं इनका स्पैन वही ज़ीरो वाला रहेगा, लेकिन ज़ीरो मतलब नो क्वांटिटी और no dimension of the vector, origin पे ओरिजिन रहेगा। सो हमारे पास तीन सिनेरियो बन गए। पहला सिनेरियो ऐसा है जिसके अंदर हमारे पास total two dimensional space cover हो रही है। दूसरा सिनेरियो ऐसा है जिसमें लीनियर डिपेंडेंस आ रही है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो लीनियर डिपेंडेंस है, डिपेंडेंस ये जो है ये इसके उल्ट है, तो इसको हम लीनियर इंडिपेंडेंस बोल देंगे, इंडिपेंडेंस। इसका मतलब ये हुआ कि अगर a vector v plus b vector w में से कोई एक वेक्टर निकाले ना तो स्पैन वो ना रहे, यानी कि आर स्क्वायर नहीं रहेगा फिर। If this is not equal to this one तो इसको हम लीनियर इंडिपेंडेंस बोलते हैं। यानी कि इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूं कि अगर आप एक को रिमूव करें, या आप ऐसे भी लिख सकते हैं इसको कि ए वेक्टर के साथ मल्टीप्लाई करने के बाद ये वेक्टर डब्ल्यू नहीं बनाएगा। So this is called linear independence. Linear independence का समझ आ गई कि एक को रिमूव करने के, यानी कि दोनों को बराबर नहीं हम कर सकते किसी भी स्केलर के साथ मल्टीप्लाई करके। लीनियर डिपेंडेंस क्या है कि किसी भी स्केलर के साथ मल्टीप्लाई करके हम इन दोनों को बराबर कर सकते हैं Vectors को, ठीक है। तीसरा सिनेरियो हमारे पास बन गया नल वेक्टर का, नल का, जो हम ज़्यादातर कंसीडर नहीं करते। अब आपको ये दोनों चीज़ें समझनी है। ये जो टू डायमेंशनल के अंदर है, अब इसकी तरफ जाते हैं, ठीक है। टू डायमेंशन के अंदर हम मूव करने वाले हैं।